Welcome back to my YouTube channel. अब तक तो नाम पता चल गया होगा, फिर भी बता देता हूं। My name is Parth and हम आज चालू करने वाले हैं। By the way, last time हमने क्या पढ़ा था? Sexual reproduction in plants. अब प्लांट्स का हो गया तो बचा क्या? The human reproduction. तो चलिए शुरू करते हैं। ये जो कहानी है it starts with the male reproductive system. बच्चों, ये जो male reproductive system की स्टोरी है, this is a story about a soldier, a fighter, और उस फाइटर का नाम है SPERM, द मेल गैमीट। ये जो SPERM है ना, एक नहीं है, मिलियंस ऑफ sperms यहां बनने वाले हैं। और ये जो sperms है, इनको एक बहुत लंबी जर्नी पर जाना है, एक लंबे सफर पर जाना है। That journey is full of difficulties, obstacles, कठिनाइयों से भरी हुई है। Millions of them will die and सिर्फ एक SPERM अपनी मंजिल तक पहुंचता है एंड सक्सेसफुल होता है। तो हमें उस सोल्जर के बारे में पढ़ना है। तो भाई शुरू करते हैं। तो ये जो male reproductive system है, it consists of some basic parts. देखते हैं। सबसे पहले बात करेंगे टेस्टीज। कितने होते हैं? दो। कैसे होते हैं? Oval in shape. अभी उसका स्पेलिंग देखो क्या है, T E S T E S, testes. जब मैं दोनों की बात करता हूं तो ये स्पेलिंग लिखेंगे, लेकिन अगर एक टेस्टीज का बात करना है तो उसका स्पेलिंग हो जाएगा T E S T I S, singular. तो डिफरेंस समझ रहा है, plural testes, singular testis, that's it. अब ये टेस्टिस करता क्या है? It produces the sperm. पूरा मैन्युफैक्चरिंग SPERM का किधर होता है? टेस्टिस के अंदर। एंड दूसरी बात, ये टेस्टिस बनाता है द मेल हार्मोन टेस्टोस्टेरोन। और ये टेस्टोस्टेरोन क्या करता है, किधर है, क्या काम आने वाला है, ये सब मैं आपको बताऊंगा one by one, don't worry. अच्छा, दूसरी बात, SPERM बन गए, SPERM को बाहर आने के लिए कुछ पाइपलाइन, कुछ ट्यूब लगेगा। तो यहां पर बहुत सारे डक्ट्स हैं, आपको दिख रहा है एक ट्यूब ऊपर जा रहा है, एक पीनिस के अंदर से जा रहा है। सो इन डक्ट्स के बारे में भी हम पढ़ेंगे वन बाय वन। एंड यहां पे एक और चीज होती है, ग्लैंड्स। बच्चों, ये जो ग्लैंड्स हैं, they are organs that produce a certain type of fluid, एक सिक्रीशन प्रोड्यूस करने वाले हैं। इनके बारे में भी हम पढ़ेंगे, ये लोग क्या करते हैं, ठीक है। तो चलिए थोड़ा आगे जाते हैं। अब बच्चों, सबसे पहली बात, टेस्टिस कहां पर है, लोकेशन बताओ। The testes are present in the scrotum. Scrotum क्या है, ये दिख रहा है आपको? Scrotum is like a pouch, एक बैग लाइक स्ट्रक्चर होता है, and that bag is made up of skin. Simple. ये स्क्रोटम एब्डोमेन के बाहर है, बॉडी के बाहर है, लटक रहा है। उसको बाहर क्यों रखा है? टेस्टिस को बॉडी के बाहर क्यों रखा है?
The simple reason is, जब sperms बनते हैं ना तो उनको बॉडी टेम्परेचर पे बना नहीं सकते। Sperms रिक्वायर एक दो degrees less than the body temperature, उनको थोड़ा ठंडा टेम्परेचर चाहिए। That is why the scrotum is placed outside the body, that is why, so उसको थोड़ा टेम्परेचर कम मिले। सिंपल है। अभी दूसरी बात, आपको ऊपर एक छोटा बैग दिख रहा है, बलून, यूरिनरी ब्लैडर लिखा हुआ है। आपको याद है किडनीज यूरिन बनाती हैं और फिर वो यूरिन यूरिनरी ब्लैडर के अंदर स्टोर होता है, ठीक है। यूरिनरी ब्लैडर में से कौन सा ट्यूब निकलता है, याद करना, उसको हम यूरेथ्रा बोलते हैं, जिसमें से यूरिन पास होने वाला है। इस यूरेथ्रा का एक और नाम हमें बताया हुआ है, यूरिनोजेनिटल डक्ट। ये याद रखना, टेक्स्ट बुक में दिया है, यूरिनोजेनिटल डक्ट। और ये यूरेथ्रा किस ऑर्गन में से पास हो रहा है, that organ is called as nothing but penis. इन सब के बारे में हम बात करेंगे। अभी सिर्फ इतना समझा कि टेस्टिस कहां है, स्क्रोटम के अंदर है। अभी चलो हमने एक टेस्टिस लिया और उसको खचक काट दिया, उसके अंदर घुस के हमने देखा तो मुझे बहुत सारी ट्यूब्स दिख रही हैं, दिख रही हैं कि नहीं? तो सबसे पहली ट्यूब का बात करेंगे। There are numerous seminiferous tubules. आपको येलो कलर का मैगी नूडल के जैसा ट्यूब्स दिख रहा है अंदर, इसका नाम है सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स। अब बच्चों बाकी के ट्यूब्स के बारे में भी आपको मैं बता देता हूं पहले। सेमिनिफेरस ट्यूब्स सारे के सारे ज्वाइंट हो रहे हैं एक पॉइंट पे, वो जो नेटवर्क ऑफ ट्यूब्स है उसको बोलते हैं रेटे टेस्टिस, ठीक है। रेटे टेस्टिस के ऊपर आपको ट्यूब्स दिख रही है छोटी छोटी, चार पांच, they are called vas efferens. देखो बच्चों थोड़े नेम्स डिफिकल्ट हैं, थोड़ा मेरे साथ रिवाइज करते जाओ तो इजीली याद रहेगा। सबसे पहले क्या आया, seminiferous tubules, they joint to form the rete testis. Rete testis के ऊपर कौन है, वास एफरेंस। अब वास एफरेंस में से आपको दिख रहा है कॉइल्ड ट्यूब बन रही है जो नीचे जा रही है, उस ट्यूब को बोलते हैं एपिडिडाइमिस। यहां तक बात समझी? Seminiferous tubules, rete testis, vas efferens and epididymis, यहां तक ठीक है। चलो थोड़ा आगे जाऊं, अब ध्यान से सुनना। सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर होते हैं जर्माइनल एपिथेलियम सेल्स होते हैं जिनको बोलेंगे germinal epithelium. They will undergo meiosis, they will divide by the process of meiosis. बच्चों मियोसिस याद करना, एक पेरेंट होता है, डिप्लॉइड होता है, and it divides twice. Meiosis 1 होता है, मियोसिस 2 होता है, to form 4 haploid cells, gametes. तो ये जो पूरा मियोसिस का प्रोसेस है कहां होने वाला है, inside the seminiferous tubules. And क्या बनने वाला है, sperms. तो बच्चों ये प्रोसेस कैसे होती है देख लेते हैं।
चलो, तो ये जो सेल आपको दिख रहे हैं दे आर डिवाइडिंग। ये कौन से सेल हैं? They are the germinal epithelium. And धीरे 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 at the end of meiosis क्या बन रहा है? छोटे छोटे tiny tiny cute cute sperms. और ये sperms कहां रिलीज हो रहे हैं? Inside the tube. Simple है, SPERM बन गए। अब आगे क्या होगा देखो। नाउ लेट अस अंडरस्टैंड ये SPERM कौन से ट्यूब से कैसे कैसे पास होते हुए बाहर आने वाला है। Let us understand the course of sperms inside the testis, कैसे कैसे वो पास हुआ। तो चलो ये व्हाइट व्हाइट कलर का इमेजिन करो, ये क्या है? SPERM है, SPERM बन गए हैं। तो नाउ दीज इमेच्योर SPERM, ये लोग मैच्योर हुआ नहीं है, these immature sperms will pass into rete testis. वो जो आपको कनेक्शन दिख रहा है ना, वहां जाएंगे। चलो आ पहुंच गए रेटे टेस्टिस के ऊपर कौन है? वास एफरेंस। तो अभी ये sperms को हम धक्का मार के कहां भेजेंगे? इनसाइड द वास एफरेंस। चलो पहुंच गए। फिर वास एफरेंस के नीचे कौन सी ट्यूब है? एपिडिडाइमिस। तो ये sperms को अभी धक्का मार के हम भेज देंगे एपिडिडाइमिस के अंदर। एंड sperms यहां नीचे पहुंच गए, आपको दिख रहे हैं ना sperms। अब बच्चों एक बात बताऊं आपको, ये जो एपिडिडाइमिस है ना, it is very long. And जब sperms इस एपिडिडाइमिस से पास हो रहे हैं, they will become mature. Mature मतलब क्या हुआ सर, बड़े हो गए क्या? नहीं, उनका जो टेल होता है ना वो पहले एक्टिव नहीं था, वो लोग स्विमिंग कर सकते नहीं थे, लेकिन जब वो एपिडिडाइमिस में से पास हुए दे बिकेम मैच्योर, उनका जो टेल था वो एक्टिव हो गया, अभी वो लोग स्विमिंग कर सकते हैं। And finally they will be able to fertilize the ovum. वो फर्टिलाइजेशन कहां होगा ये हम पढ़ेंगे Female Reproductive System में। अभी यहां तक बात समझी? अच्छा, एक सिंपल फैक्ट बताता हूं। The length of the epididymis is about 6 metres. तो ये जो पूरा ट्यूब है ना, यहां पे तो छोटा सा दिख रहा है, एक्चुअली बहुत बड़ा होता है, 6 मीटर लंबा है। इट इज हाईली कॉइल्ड, एकदम सुपर सुपर कॉइल्ड है, एंड टेस्टिस के बैक साइड में होता है, ऐसा टोपी के जैसा होता है टेस्टिस के ऊपर, बराबर है। एंड SPERM कितना छोटा होता है? The length of a sperm is about 60 micrometer. Sir micrometer मतलब कितना? 10 to the power minus six metres. इसको हम 60 माइक्रॉन्स भी बोल सकते हैं। It is very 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 tiny. कितना टाइनी है ये मैं आपको बताऊंगा, आपको एक आइडिया दूंगा। तो यहां तक बात समझिए। sperms कहां पहुंच गए हैं? एपिडिडाइमिस के एंड में। तो अब कहां जाएंगे? अब एक ही रास्ता है, ऊपर जाना है। चलो भेजते हैं। जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, जा जा जा, अब वो ऊपर जाएगा, कहां जाएगा ये मैं आपको बताता हूं। तो भाई बच्चों हमारे SPERM कहां है? टेस्टिस के बाहर आए थे, एपिडिडाइमिस के बाहर आ गए, देखो आपको नीचे दिख रहे हैं व्हाइट व्हाइट कलर का ग्लो हो रहा है। अब ये SPERM ऊपर जाएंगे, आपको एक रेड कलर का ट्यूब दिख रहा है, उस ट्यूब का नाम है वास डेफरेंस। बच्चों टेस्टिस के अंदर क्या था? वास एफरेंस, बाहर क्या है? Vas deferens. Do not get confused. Now ये sperms ऊपर जाएंगे भाई, जा रहे हैं जा रहे हैं जा रहे हैं जा रहे हैं, पूरा यूरिनरी ब्लैडर के ऊपर से यू टर्न मार के वापस नीचे आए, यहां तक पहुंच गए। आपको दिख रहे हैं कहां पहुंचे? अभी उसके आगे आपको एक छोटा सा ट्यूब दिख रहा है, that small tube is called as ejaculatory duct. नाम है इजैक्यूलेटरी डक्ट। तो ये SPERM उसके अंदर पास होंगे, ठीक है। अभी ध्यान से सुनना, यूरिनरी ब्लैडर दिख रहा है, यूरिनरी ब्लैडर में से कौन सा ट्यूब निकलता है? हमने उसको यूरेथ्रा बोला है, also called as urinogenital duct. तो अब ये SPERM यूरेथ्रा से पास होके पीनिस से बाहर आएंगे। आपको एक बेसिक रास्ता समझ में आया, SPERM किधर से किधर से किधर गया। टेस्टिस से बाहर आया, वास डेफरेंस से ऊपर जाके यू टर्न मारा, इजैक्यूलेटरी डक्ट में से पास हुआ एंड यूरेथ्रा से बाहर आया। यहां तक बात समझ में आई। लेकिन बच्चों ये SPERM अकेला बाहर आता नहीं है, SPERM के साथ बहुत सारा लिक्विड, एक फ्लूइड ऐड होने वाला है। तो ये फ्लूइड कहां से आएगा? सुनो, हमने कुछ ग्लैंड्स के बारे में बात की थी, एक्सेसरी ग्लैंड्स। ये ग्लैंड क्या होते हैं? इनका काम है टू प्रोड्यूस सिक्रीशन, ऑर्गन होते हैं जो फ्लूइड बनाते हैं। तो यहां कौन से कौन से ग्लैंड्स हैं, चलिए देखते हैं। सबसे पहला ग्लैंड है जिसका नाम है सेमिनल वेसिकल। चबाया हुआ च्विंगम कैसा होता है? आपने च्विंगम खाया है ना, चबाया हुआ च्विंगम सेम दिखता है ये सेमिनल वेसिकल, इसको हम चिंगम बोलेंगे, सेमिनल वेसिकल। उसके नीचे आपको एक प्रोस्टेट ग्लैंड दिख रहा होगा। यूरिनरी ब्लैडर के नीचे छोटा सा एप्पल के जैसा ऑर्गन है, प्रोस्टेट ग्लैंड, ठीक है। एंड उसके भी नीचे आपको एक रेड कलर का लॉलीपॉप जैसा दिख रहा है, that is called the Cowper's gland, also called as bulbourethral gland. तो कितने ग्लैंड हैं? तीन, chewing gum, seminal vesicle, apple, prostate gland और लॉलीपॉप कूपर्स ग्लैंड। बात समझ में आ रही है बच्चों? तो अब ध्यान से सुनना मैं क्या बताता हूं। बात करेंगे सेमिनल वेसिकल की। The seminal vesicles will secrete into the ejaculatory duct. ध्यान से सुनना, सेमिनल वेसिकल के अंदर जो फ्लूइड है आपको येलो येलो कलर का दिख रहा है, वो फ्लूइड सबसे पहले कहां रिलीज होगा? Into the ejaculatory duct. Are you understanding? Seminal vesicles किसके साथ ज्वाइंट होते हैं? इजैक्यूलेटरी डक्ट के साथ, और अपना सिक्रेशन वहां रिलीज कर देते हैं। पहली बात। अभी दूसरी बात, प्रोस्टेट एंड कूपर्स ग्लैंड, इनका सिक्रेशन कहां रिलीज होगा? Into the urethra. देखो प्रोस्टेट का रेड कलर का आपको दिख रहा है सिक्रेशन है, और कूपर्स ग्लैंड का ब्लू कलर का सिक्रेशन दिख रहा है। ये दोनों सिक्रेशन कहां रिलीज होने वाले हैं? Into the urethra, into the urinogenital duct. यहां तक बात समझ में आई है? अभी मुझे एक बात बताना, रेड वाला ट्यूब कौन सा है? ऊपर जा रहा है, वास डेफरेंस। वास डेफरेंस के अंदर आपको SPERM दिख रहे हैं, ऐसे ऐसे हिल रहे हैं, पहुंच गए हैं। ये sperms भी नीचे आएंगे एंड सेमिनल वेसिकल का सिक्रीशन भी नीचे जाएगा, दिख रहा है? तो ये सारी चीजें, चार चीजें मिक्स हो जाएंगी यूरेथ्रा के अंदर, they will all combine, एक मिश्रण बन जाएगा इनका, हाँ कि ना? तो ये मिश्रण का क्या होने वाला है आगे देखो। अच्छा बच्चों, एक और बात आपको बता दूंगा, थोड़ी एक्स्ट्रा बात बता रहा हूं। जब sperms बॉडी के बाहर आने वाले होते हैं, पीनिस बिकम्स इरेक्ट, ऐसा हार्ड हो जाएगा, एकदम स्ट्रेट हो जाता है। इसके पीछे भी एक रीजन है, वो रीजन मैं आपको बाद में बताऊंगा। तो अभी पहले एक बात समझ लेते हैं। इक्वेशन देखिए अपना क्या है, sperms plus secretion of all the glands. कौन से gland? Seminal vesicle, prostate gland and Cowper's gland. तो चलो, आपको दिख रहा है यूरेथ्रा में SPERM आ गए हैं और उसके साथ साथ सारे सिक्रीशंस भी आ गए हैं। तो ये जो मिक्सचर है इसको बोलते हैं सीमेन। क्या बोलना है? Semen. And the release of semen through the penis is called as ejaculation. तो जब ये सीमेन रिलीज होता है पीनिस से बाहर आ जाता है, इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? इजैक्यूलेशन। अब बच्चों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग बात बता रहा हूं। एक इजैक्यूलेशन में कितने, एक बार में अराउंड 300 टू 400 मिलियन sperms रिलीज होते हैं। 30 करोड़ से लेके 40 करोड़ SPERM एक टाइम पे बाहर आते हैं, एक इजैक्यूलेशन में बाहर आते हैं। तो इमेजिन करना sperms कितने छोटे होंगे। एक और आइडिया दूंगा आपको, सुनो। दूसरी बात, sperm has to cross the distance of approximately 6.5 meters to get out of the male reproductive system. Sperm किधर बना? सेमिनिफरस ट्यूब्यूल। उधर से किधर गया? रेटे टेस्टिस। वहां से वास एफरेंस, वहां से एपिडिडाइमिस। एपिडिडाइमिस कितना लंबा था? 6 मीटर। वहां से वास डेफरेंस, वहां से इजैक्यूलेटरी डक्ट, वहां से यूरेथ्रा। इतना घूम के आया है। कितना घुमा? 6.5 मीटर का डिस्टेंस क्रॉस किया।
और बाहर आया। बहुत लंबी जर्नी है, इसके आगे भी बहुत बहुत दूर जाना है उसको, उसके बारे में भी बात करेंगे। यहां तक बात समझ में आई है? What is semen? It is the mixture of sperm and secretion of all the glands. ठीक है। अच्छा, सीमेन कलरफुल नहीं होता है जैसा वहां दिख रहा था, it is white, whitish in colour, white colour का होता है। एंड एक टाइम पे एक इजैक्यूलेशन में कितना सीमेन प्रोड्यूस होता है? अराउंड 3 टू 5 एम एल। ठीक है, एक टाइम पे 5 एम एल सीमेन प्रोड्यूस हुआ। इस 5 एम एल में 90% फ्लूइड रहेगा फ्रॉम द ग्लैंड्स। ग्लैंड्स में से जो सिक्रीशन आया था ना, वो 90% है, 90 टू 95%। तो sperms कितने हैं? ओनली अबाउट 5%। एंड वो 5% SPERM कितने हैं? 300 टू 400 मिलियन sperms. तो आर यू अंडरस्टैंडिंग नाउ कि SPERM कितना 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 टाइनी है और छोटा है? It is the smallest cell in the human body. अच्छा, और ये जो छोटा सा SPERM है, it will need large amount of energy. भाई इस SPERM को एक लंबे जर्नी पे जाना है, सफर पे जाना है, तो उसको एनर्जी चाहिए। तो ये एनर्जी कौन देगा? Fructose, which is present in the semen. Fructose क्या है? आपने ग्लूकोज सुना है, इट इज अ शुगर. वैसा ही फ्रुक्टोज उसका भाई है, ये भी एक टाइप का शुगर है। और फ्रुक्टोज कहां से आया? सेमिनल वेसिकल याद है, उसका जो फ्लूइड था, सिक्रीशन था, उसमें होता है फ्रुक्टोज। यहां तक बात समझे हो? थोड़ा आगे जाऊं? ठीक है, लास्ट पॉइंट बताता हूं आपको बच्चों। SPERM बनने कब प्रोड्यूस होंगे? अब जब एक लड़का, एक मर्द प्यूबर्टी हिट करेगा, जब उसका सेक्सुअल मैच्योरेशन होगा around the age of 10 to 12, 10-12 की एज में, तब sperms प्रोड्यूस होने चालू होंगे। और कब तक बनेंगे? टिल डेथ। जब तक वो एकदम बुढ़ा होके मर नहीं जाता है तब तक उसका मैन्युफैक्चरिंग sperms का बनना चलते रहेगा। लेकिन क्वांटिटी कम हो सकता है, sperms की क्वालिटी कम हो सकती है, ये सारी चीजें अफेक्ट होंगी विथ एज, लेकिन मैन्युफैक्चरिंग बंद होने वाला नहीं है। It will go on till the death. यहां तक बात समझी है? This is everything about the male reproductive system, जितना आपको पता होना चाहिए एट दिस एज। तो बच्चों भाई, I hope this lecture was very informative and very interesting, आपको मजा आया होगा आई होप। तो थोड़ा एक लाइक और एक शेयर और एक सब्सक्राइब तो बनता है। Share it with your friends, सबको ये सारी चीजें पता होनी चाहिए। एंड यहाँ पे समरी मैंने नहीं डाली है बिकॉज टेक्स्ट बुक में वैसे ही दिया हुआ है। And thank you very much.